नमस्कार आप देख रहे हैं News 20 इंडिया और मैं हूँ आपके साथ सुरेंदर सोनी देखिए समाधता दूशन सियंगेलोत की खास रिपोर्ट उत्तर पुर्देश में भाजेपा विदान सवाद चुनाओं को लेकर अभी से ही चक्रवियू की रचना शुरू कर दिया है सब ठीक रहा तो आजे तिनाद के चुनाओं रत में साथी की भूमिका में कैशव प्रसाद मोर्य ही सामने आ सकते हैं हाला की शैयंस के बादल तब दूर होंगे जब कैशव मोर्य मुख्यमंत्री आजे तिनाद को चुनाओं चेहरा बताएंगे बहुत अलग है कि यहां और वही मंत्री स्वामी प्रसाद मोर्य कैश चुके हैं कि यूपी विदान सबाद चुनाओं का चेहरा तय नहीं है वहीं केंजरी नेत्रत को ही तय करेगा यानि की भाज़पा के सयोगी और छोटे दल के पिछडे जाती के नेताओं ने भी अपनी विस्चेदारी को लेकर दवाव बनाना शुरू कर दिया बाज़पा और संग को पता है कि अगले और पिछडों के बीच के तालमेल से ही यूपी विदान सबाद चुनाओं में नईया पार हो सकती है लिहाजा पार्टी पिछडी चाती के नेताओं को विदान सबाद और विश्वास सुमत में लेने का प्रयास युद्धिस्तर पर कर रही है मुख्यमंत्री जोगी का गिप्ति सीन केशव मोर्य के घर जाना हाई कमान की यह कोशिश की एक सभलता का मिल का मथ्थर है जिसके बाद मोर्य का योगी के निष्टो को देकर सकारात्मत बयान भी संद के प्रयासों की सभलता के पहले कदम की बावी थी केशव मोर्य का यह बयान कम दिल्चस्प नहीं कि जिसमें उन्होंने कहा कि उठ्ख्यमंत्री और मेरे रिष्टो के बीच आने वाली हर दिवार को गिरा दी जाई जानी कि सिदा सिदा मतलब है विपक्ष सेके हाला कि रिष्टो की दरार को भरने की कोशिशे जारी ही थी कि इसी बीच दूसरी पिचली जातियों के बीच पकड़ रखने वारे छोटे दर्ग के नेताओं ने भाजपा के खिलाब चक्रिपी उरचना तेज कर दिया वही इसमें कुछ भाजपा संग्ठन के हैं तो कुछ बाहर के हैं जबकि कुछ ऐसे भी देता है कि पिछले विदान सबाग चुनाओं में साथ में थे लेकिन अब रिष्टे तोड़ चुके हैं लिहाजा भाजपा सब कुछ ठीक ठाक होने की तस्वीर पेश कर अपने चुनाओं नईया पार करने की जुगत में लग गई लेकिन भाजपा को इस चक्रिव्यू रचना में कितनी सफलता मिलती है यह देखना भी दिल्चस्प होगा बेरा रेपोर्ट न्यूस्ट्वन्टी इंटिया